नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके पास Smart TV है और Smart TV में आपका अमेज़ॉन प्राइम जो होता है, तो अमेज़ॉन प्राइम में कैसे आप फ्री वीडियो देख सकते हैं। और साथ में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप उसमें कोई भी शो वगैरह है तो प्राइम वीडियो हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, और बहुत से ऐसे ऐप्स होते हैं जिसमें आप नहीं देख सकते हैं उसके शो वगैरह। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि उसमें कैसे आप फ्री टू एयर सभी उसके शो वगैरह देख सकते हैं। सब कुछ आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उसमें। तो आज मैं आपको इस वीडियो से रिलेटिव आया हूं कि आपका जो अमेज़ॉन प्राइम होता है, तो अमेज़ॉन प्राइम में आपकी जो समस्या होती है, आप उसमें वीडियो वगैरह नहीं देख पाते हैं, तो जो आपके टीवी ऐप्स होते हैं तो उसमें नहीं चल पाता है। तो क्यों नहीं चल पाता? तो सबसे पहले मैं आपको दो तीन रीज़न ऐसे बताऊँगा जिसके कारण से आपका अमेज़ॉन प्राइम जो है तो पूरी तरह से आपका चलने लगेगा। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है। जैसे ही आप इसमें प्ले स्टोर पे आएंगे तो प्ले स्टोर में सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपका जो अमेज़ॉन प्राइम, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा डला हुआ है, तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे आना है। और जैसे आप प्ले स्टोर पे आएंगे तो सबसे पहले आपका जो है तो यहाँ पर से आपको देखना है कि आपका जो अमेज़ॉन प्राइम है तो वो पूरी तरह से आपका अपडेट है कि नहीं अपडेट है। सबसे पहले आपको चेक करना है प्ले स्टोर से। तो मैं प्ले स्टोर पर आ चुका हूँ। प्ले स्टोर पर आने के बाद आपको ऊपर वाले बटन प्रेस करना है, जो चार बटन होती हैं उसको आने के बाद आपको इसमें आना है, जो आपकी आईडी लॉगिन होगी तो उसमें क्लिक करना है। उसमें क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर से देख सकते हैं नीचे डाउन करना है। जैसे आप नीचे डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट्स में लिखा हुआ थ्री अपडेट पेंडिंग में आपके डले हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा एम एक्स प्लेयर हो गया, तो मैं यहाँ पर सभी को अपडेट में लगा दूंगा। तो मेरा जो अमेजो अमेज़ॉन प्राइम है तो अपडेट के लिए नहीं मांग रहा है। तो यदि आपकी टीवी अपडेट मांग रहा है तो उसको कृपा करके आप अपडेट कर दें, जिसके कारण से आपकी जो समस्या है अमेज़ॉन प्राइम वगैरह आपका नहीं चल रहा है तो उसको आप पूरी तरह से एंजॉय करके चला सकते हैं। तो फर्स्ट आपका ये करना है। फिर इसके बाद आपको सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर से बैक होना है और बैक होने के बाद आपका जो अमेज़ॉन प्राइम है तो नहीं चल रहा है तो सेटिंग्स में आना है। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ सेटिंग्स में। तो सबसे पहले आपको अपने टीवी के सेटिंग्स में आ जाना है। जैसे ही आप सेटिंग्स में आएंगे तो सेटिंग्स में आने के बाद देख सकते हैं कि मैं सेटिंग्स में आ चुका हूँ। सेटिंग्स में आपको आना है, ओके करना है। और जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपको यहाँ पर से आपको ऐप्स मिलेगा। ऐप्स आपके टीवी में सब में टीवी में अलग अलग रहता है, तो आपको ऐप्स ढूंढ लेना अपने टीवी पे, तो उसमें आना है। और जैसे ही आप आएंगे तो उसमें ओके करना है। और जैसे ही आप ओके करेंगे तो आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि जो आपका कुछ टीवी में होता है कि जो ऐप्स यूज करते हैं तो वो ऊपर शो करते हैं, जो यूज नहीं करते हैं तो नहीं शो करते हैं। कुछ टीवी में करते हैं, कुछ टीवी में नहीं करते हैं। तो उसमें आपको क्या करना है कि अमेज़ॉन प्राइम आपको ढूंढ लेना है ऐप्स में आने के बाद, और यहाँ पर आने के बाद आपको ओके करना है। आप जैसे ही ओके करेंगे आपको यहाँ पर, तो आप जैसे देख सकते हैं कि ओके करने के बाद आपको यहाँ पर तीन चार ऑप्शन मांगेगा। तो तीन चार ऑप्शन मांग रहा है, तो यहाँ पर से सबसे पहले आपको ओपन हो गया फोर्स स्टॉप मांग रहा है, अनइंस्टॉल अपडेट मांग रहा है, डिसेबल मांग रहा है। फिर इसके बाद आपका स्टोरेज है और क्लियर डाटा है, क्लियर कैची हो गया। तो इसमें आपको दो चीज़ करना है, क्लियर डाटा आपको ओके कर देना है। तो यहाँ पर से मैं इसको ओके कर दूंगा। फर्स्ट आपको ये करना है, फिर सेकंड में आपको क्या करना है कि यहाँ पर से जो आपका डाटा होगा तो क्लियर होगा, थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर से आपको थोड़ा वेटिंग करना पड़ेगा। वेटिंग करने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें जो आपकी फाइल्स होगी, जो फाइल्स वगैरह आपकी जो एरर्स हो रही होंगी तो पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी और आपका जो ऐप्स नहीं रन कर रहा था तो वो रन करने लगा। फिर इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे जैसे आप आएंगे तो यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मांगेगा। तो परमिशन में आपको चेक कर लेना है कि इसमें परमिशन क्या क्या है। तो इसमें आप देख सकते हैं नो परमिशन मांग रहा है, कोई भी परमिशन इसमें आपको नहीं मांग रहा है। तो यहाँ पर से आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद फिर आपको होम स्क्रीन पे आ जाना है। अब जैसे ही होम स्क्रीन पे आएंगे आप तो यहाँ पर आपका जो है तो अमेजॉन प्राइम है, तो अमेजॉन प्राइम को आपको ओके करना है। और जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपको यहाँ पर से थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। फिर इसके बाद आपका अमेजॉन प्राइम का यहाँ पर हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट करेंगे। वेट करने के बाद इसमें आपका लॉगिन करने के लिए आईडी मांगेगा। तो यदि आप मेंबरशिप लिए हुए हैं तो आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं, और यदि आपको नहीं देखना है तो आप वेब ब्राउज़र के थ्रू आप इसमें देख सकते हैं। तो वेब ब्राउज़र में यदि आप जाना चाहते हैं तो आप वेब ब्राउज़र में आपको यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं कि इसमें आप जैसे टीवी वगैरह शो वगैरह है तो इसमें आप देख सकते हैं कि कौन कौन से देखना है। तो ये आपको जो मिलते हैं तो इसमें आपको फ्री टू एयर मिल जाते हैं देखने के लिए, आपको इसमें कोई चार्जेस नहीं देना पड़ता है। टेलर्स वगैरह इसमें रहती है, तो टेलर्स वगैरह इसमें आप देख सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं देख के। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर मूवी वगैरह होम में आ गए। होम के बाद आपको यहाँ पर टीवी शो में क्लिक करना है। तो टीवी शो में जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको टीवी शो मिल जाता है। फिर इसके बाद आपको मूवी मिल जाता है। तो मूवी भी आप जैसे लेटेस्ट मूवी हो गई आपकी, तो मूवी वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो ये आपकी मूवी हो गई। फिर इसके बाद किड्स में आएंगे तो किड्स में आपको यहाँ पर आपके बच्चे के लिए कार्टून्स वगैरह मूवी वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। फिर लास्ट में आपको मिलता है सेटिंग्स का ऑप्शन। तो सेटिंग्स में आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको सेटिंग्स में आप देख सकते हैं प्राइम वीडियो हो गया। फिर इसके बाद आपका कंट्रोल पैनल हो गया। तो कंट्रोल पैनल में आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर इस पर इसके बाद आपका लैंग्वेज हो गया। फिर इसके बाद आपका कॉन्टैक्ट्स यूज हो गया। फिर इसके बाद आपको सिंग इन करने का, तो यदि आप मेंबरशिप लिए हुए तो यहाँ पर से सिंग इन करने के लिए आपको ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको अपने टीवी से आपको जैसे आप देख सकते हैं फर्स्ट आपको गो जाना है, आपको खोलना है go to prime video dot com slash my T V on your mobile device to computer. तो इसमें आपको करना है। फिर इसके बाद क्रिएट करना है। यदि आपका अकाउंट नहीं बना हुआ तो आप उसमें अकाउंट बनाएं, और नहीं बना हुआ तो उसको बना लें। फिर इसके बाद आपको सिंग इन करेंगे, गेट न्यू कोड में सेलेक्ट करेंगे। आपका जैसे टाइमिंग रहता है, टाइमिंग में आपको सेलेक्ट नहीं कर रहा कोड, तो गेट न्यू कोड में आप सेलेक्ट करके न्यू कोड को सेलेक्ट कर सकते हो और बार कोड को स्कैन करेंगे तो आपका अमेजॉन प्राइम जो है तो पूरी तरह सेलेक्ट हो जाएगा और इसमें आपको पूरी तरह से चलने लगेगा। तो इस तरह से आपको अपने टीवी में आपकी स्मार्ट टीवी है तो उसमें अमेजॉन प्राइम चला सकते हैं और इसको देख सकते हैं। तो आपको वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल से पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो वीडियो देखने सभी मित्रों का मेरा बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।